नमस्कार दोस्तों, मैं राखी बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel Rakhi's kitchen corner में। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ Laukikekofte की रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत ही इजी और सिंपल वे में बनाकर इसे हम तैयार करेंगे और आप देखेंगे कि Lauki के जो कोफ्ते होंगे एक भी हमारे फटेंगे नहीं, टूटेंगे नहीं। और इस Laukikekofte को हम घर के बहुत ही सिंपल से मसालों से बनाकर तैयार करेंगे। लेकिन दोस्तों, इसका स्वाद बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। दोस्तों, रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं इस Lauki kofte की रेसिपी को बनाना। दोस्तों, Laukikekofte बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ Lauki चाहिए। तो मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की Lauki ले ली है और इसे हमने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब दोस्तों, इस Lauki को हम अच्छी तरह से छील लेंगे, पील ऑफ कर लेंगे। जो इसकी ऊपरी परत है, जो मोटी परत है, इसे हम अच्छी तरह से छील लेंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पे Lauki को छील कर तैयार कर लिया है। अब हम यहाँ पे Lauki को कद्दूकस कर लेंगे। तो पतली वाली धार से कद्दूकस हमें नहीं करनी है, हम थोड़ी सी मोटे वाली धार का ही इस्तेमाल करेंगे कद्दूकस करने में। तो यहाँ पे देखिए, Lauki को हमने इस तरह से कद्दूकस करके तैयार कर लिया है। थोड़ा सा हमने मोटा रखा है कद्दूकस को। थोड़ी मोटी कद्दूकस करने से इसमें अच्छी सी क्रंचीनेस आती है कोफ्ते में। अब हम एक कढ़ाई में कद्दूकस किया हुआ Lauki को ले लेंगे। ये प्रोसेस बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इस प्रोसेस को स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इस प्रोसेस को फॉलो करेंगे ना, अंदर से कोफ्ते अच्छी तरह से पके रहेंगे और साथ में जो कोफ्ते का स्वाद है वो भी काफ़ी लाजवाब होने वाला है। यहाँ पे हम एक चुटकी हल्दी का इस्तेमाल करेंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स करके और उसके बाद ढक कर इसे हम ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे। इस Lauki को हमें बिल्कुल भी ओवर कुक नहीं करना है, बस इसे हम हल्का सा सॉफ्ट करेंगे। हमने यहाँ पे Lauki को तीन मिनट के लिए पका लिया है और बीच में मैंने इसे एक बार चला लिया था ताकि जो Lauki है वो अंदर से लगे ना, क्योंकि इसमें हमने पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है। अब इस Lauki को हम एक स्टेनर पे रख लेंगे और इसे दबाते हुए, प्रेस करते हुए जो इसमें एक्स्ट्रा पानी है, जो इसमें एक्स्ट्रा वाटर है, उसे हम निकाल लेंगे। चाहे तो स्टेनर की जगह कोई सूती कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं। बस Lauki से अच्छी तरह से पानी को हमें निकाल लेना है ताकि जब हम इसके कोफ्ते बनाएंगे ना तो इसे कोफ्ते ढीले नहीं पड़ेंगे, कोफ्ते हमारे फटेंगे नहीं। अब इस Lauki को हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब हम इसी के साथ ऐड करेंगे इसमें कुछ इंग्रेडिएंट। तो सबसे पहले इसमें हम ऐड करेंगे बारीक कटी हुई प्याज और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। आधी छोटी चम्मच हम साबुत जीरे का इस्तेमाल करेंगे। इसी के साथ हम आधी छोटी चम्मच अजवाइन को हाथों में क्रश करके इस्तेमाल करेंगे, इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी और साथ ही अजवाइन पेटों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है।
अब यहाँ पे हमने आधी चम्मच किचन किंग मसाले का इस्तेमाल किया है और यहाँ पे हम किसी भी मसाले का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें और भी बेसिक मसाले जो आपको पसंद है आप ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ मैं यहाँ पे एक छोटी कप बेसन का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर हमें बेसन की ज़रूरत लगेगी तो और भी हम बाद में ऐड करेंगे। बेसन हमें उतना इस्तेमाल करना है जितने से हमें बस कोफ्ते में अच्छी प्रॉपर बाइंडिंग मिल जाए। अब यहाँ पे आधी चम्मच हम घी का इस्तेमाल कर रहे हैं। घी से जो है कोफ्ते के अंदर अच्छी मॉइस्चर रहती है। ऊपर से कोफ्ते क्रिस्पी और क्रंची बनकर तैयार होंगे, लेकिन अंदर से कोफ्ते बहुत ही सॉफ्ट बने रहेंगे। और साथ ही यहाँ पे हम स्वाद अनुसार नमक का इस्तेमाल करेंगे। अब पूरे मिक्सचर को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से इसे हमें अब मिलाना है। तो यहाँ पे हमने मिक्सचर को अच्छी तरह से मिला लिया है। अब हम यहाँ पे मिक्सचर के छोटे-छोटे पोर्शन लेकर कोफ्ते तैयार करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मैंने बाइंडिंग के लिए बेसन का इस्तेमाल किया था, बाइंडिंग हमारी अच्छी हुई है, इसलिए मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा किसी भी बेसन का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आपके यहाँ पे बाइंडिंग नहीं हो रही है, आपके कोफ्ते बार-बार टूट रहे हैं या फट रहे हैं, तो फिर आप यहाँ पे थोड़े से बेसन को और इस्तेमाल करेंगे और ऐड करेंगे तो आपकी बाइंडिंग भी अच्छी से हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से हमने कोफ्ते को बनाकर तैयार कर लिया है। एक भी कोफ्ता अभी तक नहीं फटा है। हमने यहाँ पे कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। तेल को हमें अच्छी तरह से गर्म करना है। उसके बाद फ्लेम को हमें लो टू मीडियम पे रखना है, वरना आपके कोफ्ते बाहर से तो पक जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और उसके बाद हम एक एक करके सभी कोफ्ते को कढ़ाई में डाल देंगे और आधे मिनट के लिए कोफ्ते को बिल्कुल भी टच नहीं करना है, इससे आपके कोफ्ते टूट सकते हैं। तो पहले हम कोफ्ते को सेट होने देंगे और उसके बाद हम हल्के हाथों से कोफ्ते को पलटाएंगे धीरे-धीरे। अच्छी तरह से अलटते पलटते हुए कोफ्ते को हम पकाएंगे और अच्छी तरह से इसे हम क्रिस्पी करेंगे। तो हमने यहाँ पे अच्छी तरह से कोफ्ते को अलटते पलटते हुए पका लिया है और जो इसकी ऊपरी लेयर है वो बहुत ही अच्छी तरह से क्रिस्पी हो गई है। तो अब हम कोफ्ते को कढ़ाई से बाहर कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि फ्राई करते हुए भी कोफ्ता हमारा एक भी नहीं टूटा है, एक भी कोफ्ता हमारा बिखरा नहीं है। बिल्कुल बहुत ही अच्छा हमारा कोफ्ता बनकर तैयार हुआ है। अब हम यहाँ पे सेम कढ़ाई में एक्स्ट्रा ऑयल को हम निकाल लेंगे और अब हम इस कढ़ाई में कुछ खड़े मसाले इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे कि बड़ी इलायची, चकड़ी फूल और साथ ही में हमने कुछ जीरा लिया है, दो तेज़पत्ता लिया है। इन सभी को हम तेल में डाल देंगे। दो तीन स्लाइस में कटे हुई हरी मिर्च का इस्तेमाल करेंगे। आप तीखा अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, ज़्यादा कम आपको जो पसंद है आप उस हिसाब से मिर्ची ऐड कर सकते हैं। साथ ही में हम यहाँ पे दो तीन पिंच हींग का इस्तेमाल करेंगे और इन सभी को आधे मिनट के लिए पका लेंगे। अब यहाँ पे हम प्याज ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो प्याज की प्योरी बना के तैयार करके रखी है, उसका इस्तेमाल कर रही हूँ। सिंपली प्याज को जो है हमने मशीन में ग्राइंड कर लिया है और इसका प्यूरी तैयार कर लिया है। इस प्याज को हम अच्छी तरह से बाकी सभी खड़े मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे।
अब हम यहाँ पे एक टेबल स्पून अदरक लहसुन पेस्ट का इस्तेमाल करेंगे और इसे भी चलाते हुए बाकी सभी के साथ मिक्स कर लेंगे। आधे एक मिनट के लिए इन सभी को हम पका लेंगे। अब इसी के साथ हम यहाँ पे टमाटो प्योरी का इस्तेमाल करेंगे। तो सेम मैंने यहाँ पे दो टमाटर की प्योरी बना ली है और उसी को हमने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। एक बार मिला लेंगे इन सभी को अच्छे से। अब इसी के साथ हम यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। एक छोटी चम्मच हम हल्दी पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। एक छोटी चम्मच हम धनिया पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। अब इसी के साथ एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। एक छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। ये तीखा बिल्कुल भी नहीं होता, बस इससे सब्जियों में कलर अच्छी आती है। और इसी के साथ यहाँ पे हम एक चम्मच सब्जी मसाले का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब सारे मसालों को अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसके बाद ढककर इसे हम चार पाँच मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे इस मसालों को। और बीच में एक दो बार इसे हम चला लेंगे। अब देखिए हमने चार पाँच मिनट के लिए मसालों को अच्छी तरह से पका लिया है। मसाले काफ़ी अच्छी तरह से पक गए हैं और मसालों ने तेल भी छोड़ दिया है। अब हम यहाँ पे ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे करीबन एक गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। ग्रेवी में हम उबाल आने देंगे। ग्रेवी में हमारी उबाल आ गई है। अब इसमें हम सारे कोफ्ते को ऐड कर देंगे और इसी के साथ हम भुनी हुई कसूरी मेथी को क्रश करके डाल देंगे। इससे सब्जियों में एक अच्छा फ्लेवर डेवलप हो जाता है। और उसके बाद हम हल्के हाथों से इन सभी को एक बार मिला लेंगे। अब ढककर इसे हम चार से पाँच मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे ताकि जो कोफ्ते हैं उसमें ग्रेवी अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो सके। पाँच मिनट हो चुके हैं, ढक्कन को हम हटा लेते हैं। सब्जी बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हुई, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है सब्जियों से। तो अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। अब आखिर में हम इसमें थोड़े से गरम मसाले का इस्तेमाल करेंगे और साथ ही में कुछ हम फ्रेश धनिया के पत्ते का इस्तेमाल करेंगे। तैयार है हमारा गर्मा गर्म मसालेदार लौकी के कोफ्ते की सब्जी। तो चलिए इसे फटाफट से सर्व करते हैं। आप इस सब्जी को रोटी, चावल, पूरी, पराठे, नान किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं बहुत ही जल्द और एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।